Hello my YouTube family, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो मैं फाइनली आप लोग से मैं अपनी बेटी का annprashan video share कर रही हूँ। I hope आप लोग को पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आप लोग से सबसे पहले माफ़ी चाहूँगी कि ये जो annprashan का वीडियो मैं बहुत लेट पोस्ट कर रही हूँ, बट मैं घर से आने के बाद बहुत बीमार हो गई थी। तो फाइनली मैं ये जो वीडियो आप लोगों से शेयर कर रही हूँ ये annprashan के दिन है। तो मैं साढ़े तीन बजे सुबह ही नहा धो करके पूजा कर ली थी। पूजा करने के बाद मंदिर भी गई थी। मंदिर में करने के बाद मैं यहाँ पर एक, अ, मैं बेटी का जो annprashan का भोग लगाना था वो मैं बना रही हूँ। और यहाँ पे जो मैं खाना बना रही हूँ वो बिना लहसुन प्याज का है और नमक वाली भी चीज़ बना रही हूँ और मीठी चीज़ भी बना रही हूँ। जैसे हलवा मैंने बनाया तो तीन आइटम मैंने हलवा बनाया, सूजी और आटा और बेसन का। तो मैं यहाँ पे बनाती जा रही थी और सारे चीज़ मैं यहाँ पे प्रिपेयर करके रख रही थी कि मुझे क्या-क्या चीज़ वहाँ annprashan में लगाने हैं। तो मेरा मन था कि मैं अपनी बेटी का छप्पन तरह का भोग लगाऊं। तो देखो यहाँ भगवान की मर्जी होती है, कुछ भी सोचा हुआ चीज़ कभी-कभी ऐसा होता ना, होता नहीं है, सोचने से भी ज़्यादा बढ़कर हो जाता है। मैं सोची थी छप्पन तरह का भोग लगाऊं और यहाँ पे मेरी बेटी का हुआ था चौरासी आइटम्स लग गए थे। मैंने खाना तो मतलब घर में ग्यारह या बारह आइटम मैंने बनाए थे नमक और मीठा मिला के। तो यहाँ पे जो आप खाली कटोरी देख रहे हो इसमें मुझे फ्रूट्स रखने थे। तो यहाँ पे सारा चीज़ जब मैंने काउंट किया तो मुझे बहुत हंसी आ रही थी कि यहाँ पे मेरे चौरासी आइटम्स हो गए थे। तो इसमें मेरे सारे जेठ जी, मेरे हस्बैंड सब ने बहुत हेल्प की, सबने मार्केट से ला के बहुत हेल्प कर दी। और यहाँ पे annprashan के एक दिन पहले ही मैंने अपनी साड़ी के आंचल में पिनअप लगा ली थी, रात में ही पिनअप कर ली थी ताकि मुझे कल सुबह में साड़ी पहनने हो तो बहुत आसानी हो। और यहाँ से स्टार्ट करते हैं, मेरी बेटी का वीडियोग्राफर वाले भैया आ गए थे तो सब जल्दी जल्दी हो रही थी, तो मैं जल्दी ही उठ के इस वजह से मैंने खाना पहले ही बना ली। और यहाँ पे जल्दबाजी में मैं जल्दी जल्दी अब मैंने साड़ी पहनी, मैंने खाना बना के फिर दोबारा मैंने नहाई, उसके बाद जल्दी जल्दी मैंने साड़ी पहन ली।
सी अच्छी सी आई कोई।
मैंने अभी दिखाया ना आपको कि एक दिन पहले मैंने आंचल में पिनअप कर ली, बट उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैं जैसे ही पहन रही थी एक साड़ी की पिन खुली तो मेरी साड़ी पिन खुल गई थी, क्योंकि आंचल में मोटी पिन हो जाती है ना, तो उस वजह से मोटी के कारण ना वो पिन खुल गई थी। तो यहाँ पर जल्दी जल्दी मैं टेम्प्रोरी मैंने पिन लगा करके और जल्दी वीडियोग्राफर वाले भैया आ गए थे तो इसके शूट कराने लगी मालिश का। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी मैं मालिश कर चुकी थी, बस वीडियोग्राफर वाले भैया के लिए मैं यहाँ पर मालिश का सिर्फ वीडियो शूट कर रही थी, तो इस वजह से थोड़े थोड़े मैंने मालिश का शूट कराया। और बहुत गर्मी थी, बहुत ज़्यादा, मतलब मैं दो साल से अभी कर्नाटका में हूँ तो यहाँ पे गर्मी वैसी नहीं होती है, तो दो साल के बाद जो गर्मी वो झेली ना, मैं क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा गर्मी थी। तो यहाँ पर मेरी बिटिया रानी बहुत अच्छे से मालिश का वीडियो शूट कराई, टच शूट नज़र ना लगे मेरी बेटी को, बहुत अच्छे से फ़ोटो क्लिक कराई, वीडियो क्लिक कराई, बहुत अच्छे से। और यहाँ पर देखो ऐसे मतलब मालिश करने के बाद यहाँ पे मैंने गद्दे पे इसको ऐसे भैया ने बोला लिटा दो, तो ऐसे हो रही थी जैसे लग रहा था अभी उठ के बैठ जाएगी, एकदम अपनी बॉडी को ना एकदम स्ट्रेट कर ले रही थी। तो बहुत अच्छा लग रहा था इस तरह से। अब उसकी वीडियो क्लिक जो हो रही थी, फ़ोटो सारे भैया ने क्लिक किए, तो बहुत अच्छा लग रहा था। टचवुड मेरी बेटी को नज़र ना लगे। उस दिन मेरी बेटी जी ने जो साथ दी ना, मैं क्या बताऊँ, बहुत अच्छे से साथ दिया। और यहाँ पर उसकी जब मालिश का हो गया तो मैं टेम्प्रोरी इसकी एक टब मैंने मंगाई भाभी से, मतलब मेरे अपनी जेठानी से मांगी, और वहाँ पे गर्म पानी डाल के यहाँ पे उसके दुपट्टे डाल दिए, वहाँ पे फ्लावर डाल दिया, उसको बैठा दिया। उसको तो बड़े मज़े आ रहे थे और गर्मी भी थी तो उसको अच्छा लग रहा था। फिर सबसे पहले यहाँ पे मॉर्निंग में मुझे याद आया था कि मैं थोड़ी सी दूध रख लेती हूँ, मैं बेटी का सबसे पहले दूध का स्नान कराऊंगी। तो यहाँ पर सब मेरी दादी सास, ननद, मेरी सासू माँ, जेठानी लोग सब मिलके इसके सर पे दूध का ढाल कराए। और देखो ये सब चीज़ ना मैं यहाँ से बिल्कुल भी प्लानिंग करके नहीं गई थी। अगर प्लानिंग करके जाती तो मेरे बेटे का बाथ टब हैंडपम्प वाला है वो लेके जाती, बट बिल्कुल भी माइंड में ये सब नहीं था। बस मेरे दिमाग में था कि मैं छप्पन तरह का भोग लगाऊंगी। बट देखो कहा जाता है ना कि इसके मतलब भाग्य में ये सब चीज़ था, मेरे दिमाग में जैसे जैसे आता गया और मैं करती गई। और यहाँ पे वीडियो शूट करा रही थी कि जो जो चीज़ मैं मुझे इसको पहनाने हैं सब वहाँ पे रख दी। बहुत जल्दबाजी में मैं कर रही थी, मैं क्या बताऊँ। उस दिन का अगर मैं वीडियो पूरी प्रॉपरली शूट करती ना तो आप लोग भी देखते मैं कैसे कर रही थी। यहाँ पे मैं ही नहीं, सब अपने अपने काम में मतलब बिजी थे सब। अभी सासू माँ पूजा का जुटा रही थी, ननद भी फल काट रही थी, मेरी जेठानी सब गेस्ट को देख रही थी, सब अपने अपने काम में व्यस्त थे। और उस दिन मेरी जेठ जी की थोड़ी तबीयत भी ख़राब हो गई थी तो थोड़ा सा उनको भी परेशानी का हो गया था। एक दिन पहले ही मेरे को मार्केट से सारी मिठाइयाँ ला कर देना, मतलब धूप इतनी थी ना, गर्मी से सब परेशान हो रहे थे। तो यहाँ मैं फाइनली यहाँ पर देखो मैं जल्दी जल्दी रेडी होके आ गई पूजा पे, क्योंकि पंडित जी नौ बजे ही आ गए थे सुबह में। तो जल्दी जल्दी यहाँ पर मम्मी ने सब जुटाया, फिर मैं जल्दी जल्दी रेडी होके आ गई। और एक सीक्रेट बताऊँ, मैं यहाँ पर आप लोग बिलीव नहीं करोगे, बिना मैं यहाँ पे कॉम किए ही मैं अपने हाथ से ही जल्दी जल्दी मैंने अपने बाल बनाए, जूड़ा बनाए। और क्योंकि पंडित जी आ गए थे तो जल्दी जल्दी बुला रहे थे, तो फिर यहाँ पे देखो मैंने अपने नाक पर से यहाँ पे सिंदूर किए जाते हैं, मैं वो भी नहीं की थी। तो फिर यहाँ पर मेरी ननद ने यहाँ पे नाक पर से सिंदूर कर ली। और यहाँ पर सबसे पहले पूजा होती है, तो मैं यहाँ पे हम लोग हस्बैंड वाइफ मतलब जिनका बच्चे का annprashan होता है वहाँ पे माँ पापा बैठते हैं। तो यहाँ पर सब पंडित जी पहले सबको माथे पे तिलक लगा रहे हैं और मैं यहाँ पे अपने साथ कपड़े पंडित जी का लेके बैठी हूँ, उनको देना है पंडित जी को ताकि वो पहन के पूजा कर सके। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर पंडित जी जो स्टार्टिंग में पूजा वगैरह कराते हैं वो मैं कर रही हूँ। तो बहुत गर्मी थी, इतनी गर्मी में मेरी अभी देखो मैं जस्ट अभी बैठी हूँ, उसके बाद थोड़ी देर के बाद देखोगे मेरी इतनी मतलब फेस स्वेटिंग स्वेटिंग हो रखी है कि मत पूछो, जबकि साइड में फ़ैन लगे थे तो थोड़ी सी राहत हो रही थी। फ़ैन से जैसे ही थोड़ा सा हटो तो इतने स्वेटिंग स्वेटिंग हो जाते थे, मत पूछो। मेरा बेटा भी मतलब गर्मी से परेशान हो गया था, उसके तो शर्ट पूरे गीले हो गए थे। मैंने उसके बाद में उसको बोले चेंज कर लो, मतलब इतनी ज़्यादा हो रखी थी। और यहाँ पर एक चीज़ आप गेसिंग करोगे तो हम लोग फुल फैमिली थोड़ी सी ब्लू कॉम्बिनेशन में सब कपड़े पहने थे, थोड़ी थोड़ी प्रॉपर तो नहीं, लेकिन हाँ थोड़ी थोड़ी ब्लू कॉम्बिनेशन में हम लोग हमने सारे फुल फैमिली कपड़े पहने हैं। तो ऐसा ही रहा। और ये बहुत मुश्किल होता है यार, हम कर्नाटका से बिहार जाकर अपनी बेटी का annprashan किए, ये को, कोई कम बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इतने दूर से बार बार घर जाना पॉसिबल नहीं होता है। अभी तो हाल में ही मैं अपनी भाई के शादी में गई और यहाँ देखो जिस लड़की का annprashan है आ गई, ये सो गई थी, इसको मैं रेडी करा के और फीड करा के इसको सुला दी थी। तो यहाँ पर देखो ये आ गई और यहाँ पे थोड़ी सी गोद में बैठी है, तो थोड़ा सा इसको चार्ज होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो इस वजह से मैं इसको थोड़ा पैम्परिंग कर रही हूँ। तो बट ये कह लो कि इसने इतनी हैवी फ्रॉक पहनने के बावजूद भी ये रो नहीं रही थी। मुझे टेंशन हो रही थी, सबको इन्फेक्ट हो रहा था कि इतनी हैवी फ्रॉक पहना दी, गर्मी में कैसे ये रहेगी, रोएगी। बट यही तो बात है, सब कह रहे थे कि इसने बहुत annprashan के दिन साथ दी, रोई नहीं, भूख लगती थी तो रोती थी, अदरवाइज ये बहुत अच्छे से फोटो शूट करा रही थी, बहुत सबको देख के मतलब स्माइल कर रही थी, सबके गोद में चली भी जाती थी, तो इस वजह से मैं टेंशन फ्री थी। तो यहाँ पर पूजा के बाद जैसे जो भी फोटो शूट वगैरह कराना था तो आराम से बुआ के साथ रहती थी और फोटो शूट कराती थी, तो मुझे इस बात का टेंशन नहीं रहता था। थोड़ा बहुत क्रैकी होती थी तो मैं गोद में ले लेती थी। तो यहाँ पर अगर मैं भगवान को हजारों बार thank you बोलूँ ना तो वो भी कम पड़ेगा, क्योंकि मैं बहुत टेंशन में थी कि कैसे होगा कैसे होगा, इतनी दूर से जाकर मैं कैसे कर पाऊंगी। ये तो है कि सारे जेठ जी ने सारे अरेंजमेंट कर दिए, एक तरह से हम गेस्ट बनकर गए और सारे चीज़ कर ली, बट यार बहुत ज़्यादा टेंशन हो रहा था। मैं तो annprashan के एक दिन पहले पूरी रात मैं सोई नहीं, मैं भगवान जी भगवान जी करती रहती थी कि भगवान जी सब अच्छे से करा देना, सब अच्छे से करा देना, बट भगवान जी ने सब अच्छे से करा दिया। थोड़ी बहुत जितना चीज़ मैं सोची भी नहीं थी उससे ज़्यादा बढ़कर हुआ कि हाँ, लेकिन ये चीज़ था मैं उतने अच्छे से मैं अपने आप को प्रिपेयर नहीं कर पाई। मैं सोची थी बहुत अच्छे से मैं अपना मेकअप करूंगी, बहुत अच्छे से सजूंगी, बट गर्मी के कारण कुछ नहीं हो पाया और टाइम भी वैसा नहीं था क्योंकि सुबह सुबह से ही पूजा वगैरह होना था तो वो नहीं हो पाया। मैं सोची थी कि अच्छे से मैं रील्स बनाऊंगी, अच्छे से वीडियो शूट करूंगी, स्टेज पे मैं भी रील्स बनाऊंगी, बट वो सब नहीं हो पाया। बट बेटी का annprashan भगवान के दया से बहुत अच्छे से हुआ सब। हम लोग कर्नाटका साइड में रहते हैं तो हमारे यहाँ कोई फैमिली मेम्बर नहीं है, इस वजह से मेरा मन था कि वहाँ जाकर इसका annprashan करूँ ताकि सारे फैमिली सब रहे। और बेटे का जब annprashan किया था तो उस समय दिल्ली में थे, तो वहाँ पे दादू दादी रहते हैं, तो वहाँ पर इनके दादू थे तो उन्होंने मेरे बेटे को खिलाया था, तो इस वजह से हम लोग उनका annprashan हम घर जाके नहीं किए थे। तो यहाँ पर देखो मेरी बेटी का annprashan यहाँ पर जो खीर से खिलाए जाते हैं, तो खीर का यहाँ पे पंडित जी पूजा करा रहे हैं। और एक चीज़ मैं बताऊँ तो यहाँ पर आप वीडियो में देखोगे इतनी यहाँ पे गर्मी के कारण मक्खियाँ लग रही थी। वीडियो में मक्खियाँ को मैं देख रही हूँ तो मुझे अजीब सा हो रहा है, बट मैं क्या करूँ, वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी की वजह से मतलब यहाँ पे मक्खियाँ लग रही थी। तो मतलब हर प्रसाद वगैरह पत्ते से कितना भी ढक के रख रही थी, फिर भी मक्खियाँ पता नहीं कहाँ से उस दिन आ गए थे। तो ये सब चीज़ थे, मतलब बहुत वीडियो में ख़राब लग रहा है, बट फिर भी मैनेज करना। तो यहाँ पर देखो मेरी बेटी यहाँ पे बड़े अच्छे से प्ले कर रही है, अब थोड़ी चार्ज हो गई है, सो के उठी है। तो यहाँ पर फिर अब स्टार्ट करेंगे पंडित जी इसका मतलब खीर खिलाने का जो नियम होता है। तो पहले सबसे पहले पंडित जी के हाथ से ही बच्चे को खिलाए जाते हैं। तो यहाँ पर खीर का पूजा हो गया, उसके बाद यहाँ पर हवन कर रहे हैं, तो हवन हो जाएगी, फिर आरती वगैरह होगा। उसके बाद मेरी बेटी को पंडित जी वो खीर खिलाएंगे। तो यहाँ पर देखो पूजा होते होते इतनी टाइम हो गई थी, पता ही नहीं चला चला मतलब पूजा करते करते। तो यहाँ पे पंडित जी बोल रहे थे अरे इतना टाइम हो गया, हमें तो पता ही नहीं चला। हम बोले कि हाँ पूजा करते समय थोड़ी ना पता चलता। इतने अच्छे से पंडित जी पूजा करा रहे थे, बहुत अच्छे से पंडित जी ये पूजा करा रहे थे। और यहाँ पर देखो आरती भी स्टार्ट हो गए। यहाँ पर सारे फैमिली मेंबर हैं। अब कुछ मेरे मायके फैमिली अभी देखो यहाँ पर आप लोगों को नहीं दिखेंगे क्योंकि वो सबसे लास्ट में आए थे। तो यहाँ पर मेरी जितनी भी चाची सास लोग और भी फैमिली मेंबर लोग जो हैं सब पूजा में यहाँ पर हुए थे।
आए
तो यहाँ पर देखो आरती वगैरह सब लास्ट मतलब ये चल रहा है पूजा का। तो यहाँ पर जल्दबाजी में मैंने फास्ट बोर्ड में लगा दी है, बट अदरवाइज वीडियो बहुत लंबी है तो देखोगे तो बोर हो जाओगे। तो इस वजह से आप लोग मेरी वीडियो ये जो annprashan संस्कार सेलिब्रेशन जो मैंने कराया है वो आप लोग ज़रूर इंजॉय करना। तो यहाँ पर देखो सबसे पहला जो मेरी बेटी को फाइनली मतलब मेरी बेटी खीर खा रही है, यहाँ पर पंडित जी खीर खिला रहे हैं। तो देखते देखते यहाँ पर देखो मेरी बेटी का फिफ्थ मंथ आज लास्ट डेट है उसका, annprashan के दिन ही मतलब इसकी फोर्टीन फैब को मतलब फोर्टीन को जन्म है और यहाँ पर देखो थर्टीन जुलाई को इसकी annprashan का हो रहा है। तो बस एक दिन पहले हो रहा है, तो मतलब फोर्टीन से इसकी सिक्स स्टार्ट हो जाएंगे, I mean fifteen से। तो लास्ट डेट में ही इसके annprashan की डेट बनी। तो यहाँ पर पंडित जी इसको खीर खिलाए, पानी पिलाए, चंदन किए, फिर यहाँ पे उसको हाथ में मौली धागा बांधेंगे। तो यहाँ पे मैं बोल रही हूँ बोलो पंडित जी को प्रणाम पंडित जी, मैं तो अभी नहीं कर पाऊंगी बट मैं ऐसे अपने मुंह से ही कह रही हूँ कि प्रणाम पंडित जी, मुझे आशीर्वाद दो। तो यहाँ पर सब चीज़ फाइनली सब अच्छे से हो गए और बहुत ज़्यादा मेरे हस्बैंड तो मतलब इतने पसीने पसीने हो रखे थे कि मत पूछो, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो रहे थे। और यहाँ पर देखो स्पेस की कमी के कारण ना मेरे चौरासी भोग जो है ना वो <laughs> सिमट के रह गए, <laughs> मतलब स्पेस कम हो गई तो मैंने ज़्यादा मतलब फैला के नहीं रख पाए, एक पर एक सारी टॉफ़ियाँ बिस्किट वगैरह मुझे रखनी पड़ी क्योंकि जहाँ पे पूजा हुई स्टेज वहीं पर बने थे तो वहाँ पर पूजा का जल्दी जल्दी हटाया और उसके बाद ये सारे जो भोग है वहाँ पर एक टेबल पे लगाया क्योंकि लेट भी बहुत हो रहे थे, सबका लंच का टाइम भी हो रहा था। और यहाँ पर देखो मेरे दादा ससुर और दादी सास जो हैं पहले पंडित जी के बाद उन्होंने खीर खिलाए, उसके बाद मेरी सासू माँ ने खिलाए। तो यहाँ पर सबसे अभी मतलब बड़े में मेरे अभी दादा ससुर जी हैं और दादी सास जो हैं तो वो खिला रहे हैं। तो सबने बहुत एंजॉय की। यहाँ पर देखो मेरी बेटी बड़े मज़े से मतलब खीर को चाट रही है और पानी भी एकदम अच्छे से पी रही है। तो यहाँ पर मैं दादी सास और दादा ससुर जी को प्रणाम कर रही हूँ और सबके साथ फ़ोटो थोड़ी थोड़ी सी क्लिक हो रही है। यहाँ पर मेरी, मेरे ससुर जी छः भाई थे तो मेरे ससुर जी के बाद ये चाचा जी हैं। तो एक लाइन से देखो उनके बाद मेरे ये चाचा जी, चाची सास लोग सब हैं। एक लाइन से सब आके सबको, मेरी बेटी को सबने खीर खिलाए। तो बहुत अच्छा लगता है कि मतलब देखो घर जाकर इस वजह से ही मतलब मेरा मन था कि वहाँ जाके करना, क्योंकि सबका ब्लेसिंग मिलना, सबका आशीर्वाद मिलना, सबको यहाँ पर मतलब बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर ये मेरी मौसी सास हैं और मौसा जी हैं, यहाँ पर फिर से मेरी चाची सास हैं, चाचा जी हैं। तो यहाँ पर सबका आशीर्वाद मेरी बेटी को मिलना और, और मेरे बेटे ने भी तो देखा कभी इस तरह से, मतलब हम लोग कभी इस तरह से पार्टी घर साइड ही नहीं किए थे, तो मेरे बेटे को भी नहीं पता था। फाइनली मेरे बेटे ने भी इस तरह से इंजॉय किया, सबको देखा कि मेरे कितने दादू दादी हैं, क्योंकि मैं इस, इस तरह नॉर्मली मैं जाती थी और आती थी तो इस वजह से उतना मज़ा नहीं आता था। इस बार फाइनली सबने बहुत एंजॉय किया, हमने तो बहुत एंजॉय किया। यहाँ पे सब बुआ लोग भी उनको खीर खिला रही है, पानी पिला रही है, तो इसको नया नया है ना अभी तो मीठा मीठा थोड़ा सा इसको अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर देखो ये भी मेरी चाची सास लोग हैं। तो थोड़ा सा जब मैं अभी वीडियो एडिट कर रही थी तो मुझे एक चीज़ बहुत खल गई कि यहाँ पर देखो मेरी ये चाची जी हैं, तो यहाँ पे सब चाचा जी लोग थे, चाची जी लोग थे, बट यहाँ पर देखो चाचा जी नहीं हैं। तो अभी कुछ दिन पहले ही चाचा जी मतलब हम लोग के साथ अब नहीं हैं, तो मुझे बहुत खल गया कि यहाँ पर अगर अभी चाचा जी रहते तो यहाँ पर उनका भी वीडियो आता, बट क्या कर सकते हैं, तो चाचा जी अब अभी कभी भी हम लोग के साथ नहीं रहेंगे। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर इसके बिटिया रानी के बड़े पापा बड़ी मम्मा हैं जो अभी इनको खीर खिलाएंगे। तो यहाँ पर खूब बड़े पापा थे, इसके बड़ी मम्मा खूब एक्साइटेड हो रही हैं कि मेरी बिटिया रानी अब खीर खाने लगेगी, अब अन्न खाएगी, अब इसको मैं बहुत सारे चीज़ खिलाऊंगा। तो यहाँ पर देखो उसका छोटू सा भाई और बड़ा भाई भी उसको खीर खिला रहे हैं। यहाँ पर मेरी चाची सास लोग भी सब हैं, तो यहाँ पर सबको एक से एक पे सब लाइन में लगे हुए थे कि सब हम खिलाएंगे, क्योंकि ये सब जो है ना मोमेंट कैप्चर हो जाती है, बहुत अच्छा लगता है कि यहाँ पर देखो। और यहाँ देखो मैं सोच रही थी कि अब इसको चेंज करा दूंगी क्योंकि गर्मी से ये भी परेशान हो रही होगी, बट अभी थोड़ी देर सबको ने बोला थोड़ा सा और इसको वीडियो शूट कराने दो, थोड़ा सा और इसको अभी फ़ोटो क्लिक कराने दो, उसके बाद चेंज करेंगे। तो फाइनली यहाँ पर देखो और भी चाची जी लोग हैं, यहाँ पर इसकी बुआ लोग हैं वो भी है। यहाँ पे छोटू से मेरे देवर जी जो हैं छोटू से, वो भी इसको खिला रहे हैं, बगल में उनकी बुआ है वो भी खिला रहे हैं। और यहाँ पे मेरे भैगना भैगनी, मेरी मामी सास की बेटी हैं, वो सब भी एक पर लाइन में लगे हुए थे, वो भी खिलाए जा रहे हैं। और मेरे तो पसीने से मतलब मैं क्या बोलूँ, मेरी फेस पूरी स्वेटिंग स्वेटिंग हो रखी थी। और लास्ट में मैं सोची हम लोग कब खिलाएंगे भाई, माँ पापा तो हर दिन खिलाएंगे बट आज के दिन तो खिलाना बनता है। तो फिर हम लोगों ने भी खिलाए, मेरे इसके मेरी बिटिया रानी के सब भाई ने भी खिलाए, तो बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया। कैसा लगता है आप लोग को ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरी बेटी को बहुत सारा ब्लेसिंग देना। और मतलब ये आप लोग मुझे इस तरह से अगर इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना चाहते हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, ताकि आप मुझे वहाँ पे भी रील्स में आप मुझे देख सको। तो यहाँ पर देखो मेरी छोटी ननद है, उनके बेटा बेटी हैं, उनका भी है। और यहाँ पे मेरी इकलौती मामी सास हैं। <laughs> तो यहाँ पे मेरी मामी सास हैं जो कि उन वो खिला रही हैं। तो ये मामी सास बहुत फ्रैंकली है, मतलब ये बिल्कुल भी मामी जैसा बिहेव नहीं करती, बिल्कुल फ्रेंड की तरह रहती हैं। जब भी इनसे मैं मिलती हूँ तो बहुत फ्रैंकली बातें करती हैं। और यहाँ पे जो भी बाहर के जैसे होते हैं ना रिलेटिव्स, वो सब भी आके मेरी बेटी को ब्लेसिंग दे रहे थे। तो गिफ्ट वगैरह जो देना होता है ना वो सब दे रहे थे, क्योंकि भैया के जैसे मेरे जेठ जी के फ्रेंड्स हो गए, मेरे रिलेटिव वहाँ पे, और जो भी मतलब हम लोग तो वहाँ नहीं रहते, भैया के जो जान पहचान के सब रहते वहाँ पे, वो सब भी सब गिफ्ट दे रहे थे। यहाँ पे इसके दादू हैं और ये बाहर का डेकोरेशन जो हुआ था वो सब है। और यहाँ पर जो स्टेज बनी थी वो इस तरह से यहाँ पर देखो डेकोरेट यहाँ पे हुआ था। तो सब बहुत अच्छा लगा, सबने बहुत इंजॉय किया। बस वही गर्मी की वजह से थोड़ी सी परेशानी हो गई थी। तो कहा जाता है ना कि जिस दिन होता है तो उस दिन बहुत अच्छे से बारिश भी होती है तो अच्छा शुभ माना जाता है। तो उस दिन बारिश भी हुई थी। और यहाँ पर उसकी छोटी मम्मा और बड़ी मम्मा भी उसको खीर खिला रही है। पीछे ऑरेंज कलर में जो साड़ी पहनी है वो उनकी बड़ी मम्मा है और ये जो ब्लैक साड़ी में वो उनकी छोटी मम्मा खा वो उसको खीर खिला रही थी। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर मामी सास भी है और मेरे मामा जी उस समय नहीं थे तो मामा जी उस समय आ गए, तो मामा जी भी उसको खीर खिला रहे हैं। उनका विद फैमिली अभी रहेंगे। उनका एक बेटी है जो कि मेरी बेटी को गोद में लिए हुई है। सबने इन्होंने ही मतलब मेरी तो पूजा करने के बाद चली गई थी, इन्होंने ही बुआ लोग ने ही गोद में इसको रख के फ़ोटो शूट कराया। सब मेंबर जो आ रहे थे ब्लेसिंग दे रहे थे, इन्होंने ही गोद में पकड़ के आराम से इसको रखे थे। तो यहाँ पर इनके दादू लोग भी सब बीच में जिसको जैसे टाइम मिल रहे थे।
ਖਾਓ ਪੀਓ ਐਸ਼ ਕਰੋ ਮਿੱਤਰੋ, ਦਿਲ ਭਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੁਖਾਇਓ ਨਾ।
यहाँ पर सब जब annprashan का भी बीच बीच में होता रह रहा था, स्टेज पे सब बुआ उनको लेके बैठी थी, जिन जो खाना खा रहे थे वहाँ पर उसको ब्लेसिंग दे रहे थे, गिफ्ट वगैरह जो देना होता वो दे रहे थे। और साथ साथ में साइड में खाना का भी अरेंज हुआ था, तो वहाँ पे डेकोरेशन हुआ था और यहाँ पर सब खाना भी खा रहे थे साथ साथ में। और यहाँ पर देखो हम मैंने उसका कपड़े चेंज कर दिए थे, तो यहाँ पर उसको वो ये वाले कपड़े पहनाए थे। उस दिन मतलब उतना ही देर में इसके थ्री कपड़े चेंज हुए। तो यहाँ पर खाना भी चल रहा है और इसकी बुआ लोग जो है यहाँ पर सबको फोटोशूट करा रही है, सब मेंबर आ रहे थे, सब उनको ब्लेसिंग दिलवा रही हैं।
तो यहाँ पर साथ साथ में हो गया तो इनकी छोटी बुआ बोली, अरे तुम लोग इसी फ़ोटो शूट कराओगे, मुझे भी तो करने दो। तो फिर इनकी मेरी न छोटी वाली ननद बैठ गई, फिर यहाँ पे मेरी भैगनी भी बैठ गई और यहाँ पर सब खाना खा रहे हैं। तो सब यहाँ पर खाना खा लिए। उसके बाद लास्टली हम सब फैमिली में गए, मतलब मेरे जेठ जी, मैं, मेरे हस्बैंड, मेरी जेठानी लोग, मेरे चाचा ससुर लोग जो लास्ट में मतलब जो सब हेल्प कर रहे थे, खाना खिला रहे थे। तो उसके बाद सब जो बच्चे कुचे जो थे सब लास्ट में हम लोग खाना खाने बैठे। तो यहाँ पर सबने खाना खा लिए, खाना खा के जान में जान आई। और यहाँ बारी आती है मेरे मायके फैमिली। यहाँ पे मेरे भ्राता श्री हैं, मेरी मम्मी नहीं आ पाई थी तो मेरे भैया आए हैं और मेरी दीदी लोग हैं। तो यहाँ पर भैया देखो गिफ्ट दे रहा है। तो यहाँ पे भी मैंने इसके कपड़े चेंज कर दिए थे क्योंकि इतनी गर्मी हो रही थी, गर्मी के कारण भी और रीज़न दूसरा ये था मेरी बेटी इतनी ज़्यादा मुंह से लार निकाल रही थी ना, उसके कपड़े एकदम गीले हो जा रहे थे, कितने भी विप्स पहनाओ विप्स भी गर्मी से परेशान हो जाती थी पहन पहन के, इसलिए मैंने उतार दिए थे। यहाँ पर मेरी ये बड़ी सिस्टर है, तो इतने इसके कपड़े ज्वेलरी ये सब चीज़ मतलब इतने मिलने की भरमार हो गए हैं इसके, तो ये सब हो गए। और यहाँ पर सब एक पे एक मेरी बड़ी दीदी हो गई, मेरी थर्ड वाली दीदी यहाँ पर ये भी देखो मेरे मायके से भैया आए थे तो वो भी यहाँ पर इसको गिफ्ट दे रहे थे। और मेरे बगल में मेरी थर्ड वाली दीदी की बेटी बैठी हुई है, बहुत ही क्यूट लगती है, तो बहुत अच्छा डांस करती है। वही है ना, टाइम का कम मतलब ये हो गया, अदरवाइज मैं इसको डांस कराती, कुछ भी ये सब चीज़ नहीं कर पाई। यहाँ पे मेरी देखो ये थर्ड वाली दीदी है, तो टाइम के कारण ही ना बहुत चीज़ मैं नहीं कर पाई, अदरवाइज बहुत बहुत इंजॉय होता क्योंकि गाना चल रही थी तो सबका मन था डांस करने का, बट नहीं हो पाया। यहाँ पर देखो मेरे सारे फैमिली मेम्बर हैं, तो मेरी बड़ी दीदी, थर्ड वाली दीदी, मेरे भैया, यहाँ पे दीदी की बेटी और भी भैया लोग हैं। तो यहाँ पर सब ने बहुत अच्छा, ये दीदी लोग बहुत लास्ट में आई क्योंकि इन, मेरी बड़ी वाली दीदी टीचर है तो उनका कुछ टीचर का स्कूल में कुछ प्रॉब्लम हो गया था, तो इस वजह से थोड़ा लास्ट में आई, सारा मोमेंट <laughs> ख़त्म हो गया तब आई लास्ट में, बट फिर भी ये चीज़ फ़ोटो शूट करा लिया ताकि अच्छा लगता है ये सब चीज़। तो इस वजह से देखो अगर डांस वगैरह का भी सबका मन था बट टाइम नहीं मिला, और बारिश भी हो रही थी ना annprashan के दिन, इनके बारिश भी होने लगे थे तो यहाँ पर, तो इस वजह से थोड़ा सा मज़ा ये हो गया और टाइम भी कम था। यहाँ पर देखो सब उसके भ्राता श्री सब फोटो क्लिक करवाए और यहाँ पर इसको सिंगल फोटो क्लिक कराया। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताना कैसा लगा आप लोग को ये मेरा बेटी का annprashan celebration, तो ज़रूर मुझे बताना। अगर अभी तक आपने मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लेना, और अगर अपने फैमिली के साथ भी अगर आप लोग को अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करना। और मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक हर चीज़ पे आप मुझे अगर फॉलो करना चाहते हो, मुझे वहाँ देखना चाहते हो तो आप मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हो। मैं, मैं यहाँ पर अपनी आईडी मेंशन कर रही हूँ। Thank you so much for watching.